नमस्कार। Indian forest service main examination 2023 total 1900 plus aspirants हैं जो इस एग्जामिनेशन को इस बार लिख रहे हैं। Out of 1900 around 200 plus ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो अपनी प्रिपरेशन ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और अभी प्रिपरेशन की प्रैक्टिस की फ़ेज़ में है। ये वो लोग हैं जिन्होंने सिविल मैन स्केप कर दिया और सीधी प्रिपरेशन पे तक है। By large around 1600 to 17 कुछ लोग एग्ज़ाम देंगे नहीं। आप एक रफ एस्टिमेट ले लीजिए 1500 एस्पिरेंट्स का। ये वो लोग हैं जो सिविल देने के बाद फॉरेस्ट मैन की जो प्रिपरेशन है उसे अब स्टार्ट कर चुके हैं। इसमें से हर साल आप में से जो 1500 हैं, इनमें से अराउंड 600 ऐसे एस्पिरेंट्स रहते हैं जो स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत इधर उधर से पढ़ेंगे। उन्हें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं होता है कि हम लोग ये एग्ज़ाम निकाल पाएँगे, क्लियर कर पाएँगे। यूजुअली उनकी प्रिपरेशन है वो 80-90 परसेंट हो चुकी होती है। वो बिल्कुल डेफिनेटली बाउंड्री क्रॉस कर चुके होते हैं, बट उन्होंने लास्ट में अपने हाथ खड़े कर दिए हैं और वो बैक मार जाते हैं। ये जो सीरीज़ है preparation strategy for IFS main examination 2023 बनाने का पर्पज़ है कि लास्ट फोर बैचेज में 2019 से लेके अभी तक फोर बैच हो चुके हैं, ये फिफ्थ बैच है आपका। फोर बैचेज में अराउंड 2000 के समथिंग ऐसे स्टूडेंट्स रहे जिनसे हम लोगों का कम्युनिकेशन रहा। ऑब्वियसली इसमें जिनके सिलेक्शंस हुए हैं वो हंड्रेड टू हंड्रेड के अराउंड ही है। रिमेनिंग जो है एक लार्ज परसेंटेज वो ऐसे एस्पिरेंट्स का है जो उस बॉर्डर लाइन को क्रॉस नहीं कर पाए। कॉपी दोनों लोगों की चेक की गई, इनके जिनके हुए हैं और जिनके नहीं हुए हैं, इनके बीच में कुछ कॉमन से ऐसी थिंग्स थी या ऐसे एरर थे, मिस्टेक्स थी जो इन्होंने की नहीं है, इन्होंने वो कांड कर दिए। और कुछ स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है।
बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिनका इसलिए नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने लास्ट टाइम तक आते हुए जीएस और इंग्लिश पे सोचा अरे कर लेंगे कर लेंगे, जीएस इंग्लिश ने डुबाया। किसी ने अपने Forestry ऑप्शनल, क्योंकि एक ऑप्शनल था उसके पैसे दिए थे, उसे बहुत अच्छे से पढ़ लिया, सेकंड ऑप्शनल को ध्यान नहीं दिया। इवन Forestry ऑप्शनल पे ही कुछ छोटी-छोटी से मिस्टेक्स की हैं और जिसकी वजह से वो लास्ट बॉर्डर से रिटर्न हुए हैं। मैं आपको बस ये समझाने की कोशिश करूँगा कि आप में और जो अंडर ट्वेंटी टॉपर्स हैं उनमें कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। ऐसा नहीं है कि वो कोई अलग एआई टूल, चैट जीपीटी ऐसे कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर ब्रांड में लगा करके उन्होंने एग्ज़ाम दिए और वो अच्छे से लिख पाए। जस्ट आप ही सभी में से कॉमन पर्सन है, बस कुछ मिस्टेक्स हैं जो उन्होंने नहीं की और इन्होंने कर दी, इसलिए ये बॉर्डर के इस साइड है और वो बॉर्डर के उस साइड है। अब मिस्टेक्स क्या है? जैसे फर्स्ट थिंग है, आपका जो एग्ज़ाम है फोर पिलर पे टिका है। आपकी जो चेयर है, सीधी सी बात है, फोर पिलर चाहिए उसे। आप ये जो Forestry का पिलर है इसे आप मेटल का बना लो, ठीक है। इसके बाद भी आपकी चेयर अगर तीन अदर पिलर है, अगर वो वीक रहते हैं, आपकी चेयर नहीं टिकेगी। जो जीएस और इंग्लिश हैं, फॉर एग्जांपल के लिए Forestry है, दो पेपर हैं, 400 मार्क्स टोटल मार्क्स है भाई साहब। आप कितनी भी माथा पच्ची कर लीजिए, कितना भी एफर्ट कर लीजिए, 250 से 240, 240, 50, इससे ज़्यादा मार्क्स नहीं आते हैं। एक रफ, एक एवरेज जो हर साल का होता है वो चेंजेज हो सकते हैं, ऊंच नीच होती है मार्क्स में। एक रफ एवरेज देख लिया जाए तो 240 एक स्टैंडर्ड मार्क्स है और अच्छे मार्क्स हैं, बहुत अच्छे मार्क्स हैं। इससे ज़्यादा आप नहीं ले पाओगे। जीएस और इंग्लिश, सब ये जीएस है 300 मार्क्स का और इंग्लिश भी है 300 मार्क्स का। इन दोनों में आप आराम से 150 150 लेके आते हैं या 160 150 लेके आते हैं, आप यहाँ 300 के अराउंड टारगेट कर सकते हो। इनको जो 600 के लिए जो एफर्ट रिक्वायर है वो यहाँ कोई भी ऑप्शनल हो, चाहे Forestry हो या आपका सेकंड ऑप्शनल, उसके जो एक सेक्शन पेपर है, फोर सेक्शन है, उसके जो एक सेक्शन के लिए जो आपका एफर्ट चाहिए, हंड्रेड मार्क्स के लिए जितना एफर्ट चाहिए उतने एफर्ट्स में ये आपके सिक्स हंड्रेड मार्क्स कवर होते हैं। गलती क्या करते हैं, हो जाएगा, अभी हम लोग सिविल मैन लिख करके आए हैं तो जीएस क्या है, सिंपल सा है। इंग्लिश क्या है, अरे भाई हम हमें हम थोड़ी इंग्लिश गड़बड़ होगी, इतना तो लिख ही लेंगे, लिख लेंगे। लास्ट तक खिसकाते खिसकाते इंग्लिश को एक दिन देते हैं, जीएस को वन या टू डेज देते हैं। कभी इनकी प्रैक्टिस नहीं की जाती है। रिजल्ट होता है 120, 130, 30 पे निपट जाते हैं। यहाँ पर 120, 130, 100, 90 इतने पर भी आए हैं। इधर बहुत अच्छा परफॉर्म किया लेकिन इधर मार्क गिर गया। रिजल्ट ये हुआ कि मैन का कट ऑफ तो क्लियर हुआ लेकिन इंटरव्यू से बाहर आ गए। तो ये गलतियाँ ना करें। मार्केट में जहाँ तक मेरी नॉलेज है या इंफॉर्मेशन है, इनके लिए कोई प्रॉपर सोर्स तो नहीं है, बट आप एक बार ट्राई करिए कि लास्ट फाइव या टेन ईयर्स के एटलीस्ट अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो फाइव ईयर के आप जीएस और इंग्लिश के जो क्वेश्चन पेपर हैं उन्हें सॉल्व करिए। वॉच रखिए, टाइम के साथ आप सॉल्व करिए। स्पेशली जैसे जीएस है, जीएस में आपको हेल्प क्या हो जाएगी, एक तो पैटर्न समझना थोड़ा आसान हो जाएगा जब आप फाइव ईयर के या टेन ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सेकंड क्या होता है, यहाँ सिविल के कंपेयर में जीएस में थोड़ी दिक्कतें हैं। यहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ जाते हैं अगर आपकी राइटिंग स्पीड प्रॉपर नहीं है तो आप फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, एंड तक पहुँचते पहुँचते कुछ क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे, या फिर अगर आप लास्ट तक पहुँचेंगे तो किसी भी क्वेश्चन की जो प्रॉपर लिखने की जो स्ट्रक्चर है वो आप प्रॉपर नहीं लिख पाएंगे। यहाँ स्ट्रक्चरल इशू हो जाएंगे या फिर आप प्रॉपर पूरे क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो बेहतर है आप इन्हें सॉल्व करिए, राइटिंग प्रैक्टिस खुद करिए घर पे। एटलीस्ट ये जो फाइव ईयर के क्वेश्चन है आप उन्हें टू टाइम सॉल्व करिए, इंक्लूडिंग जीएस और इंग्लिश। टू टाइम करने का मतलब है आपको एक बेसिक आइडिया अच्छे से आ जाएगा कि विद इन टाइम फ्रेम में आप पेपर कर पा रहे हैं या नहीं और कहाँ आप इसमें मिस्टेक्स कर रहे हैं। एक इशू और है कि हम लोग जैसे बोलते रहते हैं कि ग्राफ, फ्लो चार्ट, डायग्राम आप बनाओ। आपको भी ये पहले से आइडिया है, हज़ार बार आप सुन चुके हैं, अच्छे से पता है, नो वेरी वेल।
बट होता क्या है, जब when we start writing in actual examination, often हम लोगों के दिमाग से बिल्कुल स्कैप हो जाता है कि हमें डायग्राम भी बनाना है। हम लोग जस्ट राइटिंग स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट टू लास्ट सीधा कंटिन्यू चले जाते हैं। वो पर्टिकुलर डायग्राम का याद आता है जब हम लोग ऑलमोस्ट हाफ या उससे आगे पहुँच चुके होते हैं। डायग्राम के लिए स्पेस नहीं छूटता है। आप जब फोर फाइव टाइम आप लिख लेंगे, स्पेशली ऐसा नहीं है कि आप इंग्लिश में ऐसे में डायग्राम नहीं बना सकते, अगर आपको आ रहा बना दो, कोई दिक्कत नहीं। उन्होंने ये थोड़ी बोला कि आप नहीं बना सकते हो। जीएस है उसमें आप जहाँ बॉटनी साइंस टेक, अगर इससे कुछ ऐसा फिगर बन रहा है जहाँ पर टॉपिक से रिलेटेड आपके पास फिगर दिमाग में आ रहा है, बिल्कुल बना के आइए, छोड़ना नहीं है। जहाँ ऑप्शन मिले फिगर डायग्राम बना के आइए। इसका पर्पज क्या है? देखो, दो तीन ऐसी कॉमन थिंग्स हैं जो एग्जामिनर के लिए ज़्यादा मायने रखती हैं। फर्स्ट, आपकी जो कॉपी आती है जनरली, अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल के लिए आप लोग हमें फ़ी देते हैं टेस्ट कॉपी चेक करने के लिए, हम लोग थोड़ा फाइनेंशियल देख के या रिजल्ट मेनली पैसे इतने मायने नहीं रखते हैं, ये सोच करके कि चलो कुछ अच्छा हो जाएगा, रिजल्ट सुधर जाएगा, हम लोग कॉपी चेक कर लेते हैं। बट जो टीचर जो आपकी यूपीएससी में कॉपी चेक कर रहा था वो फाइनेंस के लिए नहीं आया है। उसके पीछे रीज़न है लीगल ऑब्लिगेशन। यूपीएससी सपोज हमारी यूनिवर्सिटी को परसिस्टेंटली रिक्वेस्ट करती है कि आपके जो Forestry के टीचर्स हैं, आप स्टाफ है, उसे आप भेजिए, हमें कॉपी चेक करनी है। यूनिवर्सिटी एक बार, दो बार, तीन बार नहीं सुनती है, बट यूपीएससी जब कंटिन्यू उनसे इंसिस्ट करती है तो वाइस चांसलर है वो भी सोचता है यार छोड़ो यार भेज देते हैं। फिर वो नीचे टीचर से बात करेंगे कि भाई चले जाओ, बार बार रिक्वेस्ट आ रही है उनकी तरफ से, हर बार मना करना ठीक नहीं लगता है। तो इस टाइप से लीगल ऑब्लिगेशन होती है। टीचर पैसे के लिए नहीं आ रहा है, उसके पास Forestry के फील्ड की बात की जाए तो रिसर्च में वो फोर फाइव लैक्स के अबव मंथली उसे रिसर्च में ही मिल जाते हैं। वो सैलरी पे डिपेंड नहीं है या आपकी कॉपी पे डिपेंड नहीं है। तो जब आपको वो फाइनेंस के लिए चेक नहीं कर रहा तो वो आपकी कॉपी में माथा पच्ची क्यों करे भाई? सीधा सा मतलब है कि आप कॉपी अपनी उसे इस टाइप से दो, आपकी इन्फॉर्मेशन उसके पास नहीं जा रही, आप क्या हो क्या नहीं हो आप देश के लिए सुटेबल हो या नहीं वो उसे नहीं पता, आपकी कॉपी जा रही है उसके पास। कॉपी नीट क्लीन है, सही से प्रॉपर लिखा है। डायग्राम फ्लो चार्ट क्या करते हैं कि सीधा इम्पैक्ट देते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए आप अभी रोड पे जाइए और आपको कोई पोस्टर लगा मिल जाए, पोस्टर में क्या लिखा है हम लोग पढ़ते नहीं हैं क्योंकि पढ़ने में हमें थोड़ा ब्रेन यूज़ करना पड़ता है। पिक्चर डायरेक्ट इम्पैक्ट देती है। जो वहाँ एग्जामिनेशन जो एग्जामिनर है, टीचर है, उससे डायग्राम फ्लो चार्ट सीधे डायरेक्ट इम्पैक्ट देते हैं। उसे समझ में आता है कि हाँ सामने वाला बिल्कुल सुपरफिशियल नहीं जा रहा है, कुछ पता है, इसे नॉलेज है। तो फर्स्ट थिंग डायग्राम और फ्लो चार्ट ज़रूर बनाएँ। सेकंड, जहाँ भी संभव हो एग्जाम्पल लिखें। देखो सिंपल वे में आप या मैं हरिश्चंद्र नहीं है कि हमने जो बोल दिया वही सर्वसत्य है। आपने टेन पॉइंट्स लिखे हैं, एटलीस्ट थ्री फोर में एग्जाम्पल तो कमेंट कोट करिए वहाँ पर। तो example, diagram, flow chart, figure जो भी बना सकते हो उसे बनाएँ और इनकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। सेकंड एक है जो इशू है वो है फॉर एग्जांपल के लिए आपने Forestry, ये सभी के लिए नहीं, कुछ एस्पिरेंट्स में ऐसा लगा कि भाई सेकंड उनका ऑप्शनल जैसे सपोज एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है या जियोलॉजी है, मैथ है, अदर सब्जेक्ट भी हैं। मार्केट में ये ऑप्शनल की स्टैंडर्ड फ़ी है वो जनरली रहती है ट्वेंटी एट थाउजेंड से थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड। हम लोग Forestry की फ़ी लेते हैं फोर्टीन थाउजेंड। भाई कम से कम आपके हाफ में काम हो गया। अगर कुछ पैसे बच गए हैं तो आप दूसरा ऑप्शनल प्रॉपर ज्वाइन कर लो। टाइम का इशू है भाई, ये पैसे जो हैं यूजुअली फर्स्ट सैलरी इससे ज़्यादा मिल जाएगी आपको, एक सैलरी नहीं है आपकी। यहाँ आप जो भी फ़ी पे कर रहे हैं वो आप जो सामने वाला टीचर है उसका मटेरियल है, एक्चुअल में उसकी पे नहीं कर रहे हैं, आप पे कर रहे हैं वो टाइम की। आप सेल्फ प्रिपेयर कर सकते हैं, नो डाउट। आपको एक टॉपिक है, सपोज सिल्वीकल्चर है, उसे प्रॉपर समझने में, प्रीवियस ईयर को क्वेश्चंस को एनालाइज करके समझने में, प्रॉपर नॉलेज लेने में, पढ़ने में, मटेरियल लिखने में, बनाने में वो आपको टेन डेज लग गए।
इंस्टीट्यूशन या टीचर जो है, लेक्चरर, वो आपको ये करेगा कि वो आपका टेन डेज़ का स्लॉट थ्री फोर डेज़ में कर देगा। आपके सिक्स डेज़ बचे जिसे आप अदर थिंग्स में ज़्यादा वास्ट कवर करने में या प्रैक्टिस में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर केवल टाइम स्लॉट खरीद रहे हो आप। तो सेकंड ऑप्शनल, अगर आपने Forestry ले लिया तो सेकंड ऑप्शनल को मजाक में मत लें, जैसे भी आप करें। फाइनेंशियल इशू है तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट करिए, फाइनेंशियल इशू नहीं है तो आप अपने हिसाब जैसा आपको कंफर्टेबल करें। कहने का पर्पज़ ये है कि आप कोई भी ऑप्शनल को हल्के में ना लें। कई लोग हैं जिनके साथ ये हुआ है कि ऑप्शनल ये भी ठीक ठाक है, Forestry में भी अच्छे मार्क्स हैं, जो अंडर ट्वेंटी अंडर थर्टी रैंकर हैं उनके बराबर, उनसे कुछ के तो ज़्यादा मार्क्स हैं Forestry में, बट उन्हें सेकंड ऑप्शनल जो उनका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या जियोलॉजी था उसने डुबा दिया उन्हें, उसकी प्रिपरेशन नहीं हुई या फिर इन्होंने डुबा दिया। थर्ड मुद्दा है कि आखिर हमें पढ़ना क्या है, कैसे पढ़ना है। मैं अब यहाँ पर आपको अप्लाई करूँगा Forestry पे और सेम थिंग आपको अदर ऑप्शनल पे लेके जाना है। फर्स्ट रूल आप ये लेके चलिए, Forestry या कोई भी ऑप्शनल में नया आपको कुछ नहीं पढ़ना है। मैं फिर वही बोल रहा हूँ, सिलेक्शन होने और ना होने के बीच का मेजर डिफरेंस है आपका कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस आपका बचा रह गया, आपका सिलेक्शन हो गया। और कॉन्फिडेंस कैसे बचेगा उसका अपने पास तरीका है, अगर आप इसे फॉलो करते हो। मैं भाई लिख के तो गारंटी नहीं ले सकता, लेकिन हाँ मैं ये इतना कॉन्फिडेंस दिला सकता हूँ कि 99% आप विद इन अंडर 50 आ जाओगे। ये लास्ट फोर ईयर में जितने भी सिलेक्टेड हैं उनके एक्सपीरियंस, उनकी कॉपी देखना, ना होने वाले उनके देखना, क्लियरली मार्क हो जाता है कि इन्होंने क्या किया है, इन्होंने क्या नहीं किया। और जो इन्होंने किया है वो हर साल बोलते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी ये अप्लाई नहीं कर रहे हैं, ये क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं। कांड क्या है? फॉर एग्जाम्पल के लिए Forestry ले लेते हैं हम लोग। Forestry में आप लास्ट टेन इयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं उन्हें सही से पढ़िए और इनके राइटिंग प्रैक्टिस करिए। एटलीस्ट टू थ्री टाइम्स इन क्वेश्चंस को अपने एंड पर सॉल्व करिए। सिंपल वे में टू थ्री टाइम्स अपने एंड पर प्रॉपर तरीके से सॉल्व करिए। इसके फायदे क्या हैं वो मैं बता देता हूँ। होता क्या है, जैसे सपोज 2022 में जस्ट एग्जांपल के लिए एक क्वेश्चन आ गया, 23 में मान लीजिए, उन्होंने पूछा silviculture character, phenology and distribution of Tectona grandis. इसको आपको 10 मार्क्स में लिखना था। जब आप सिंगल स्पीसीज बेस्ड क्वेश्चन है कि एक ही सिंगल स्पीसीज पूछे और उसके मल्टीपल कैरेक्टर पूछे गए, इस क्वेश्चन को आप प्रॉपर तरीके से फर्स्ट टाइम लिखेंगे, पॉसिबल है कि आप इसका डायग्राम कोई ना लिखें, क्वेश्चन कॉपी चेक करेंगे, फिर आप देखेंगे कि यार इसमें डायग्राम नहीं बना पाए। सेकेंड टाइम आप जब लिखेंगे क्वेश्चन को प्रॉपर तरीके से सोच समझ के फ्रेम करेंगे और डायग्राम वगैरह बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, 10 मिनट लेके आधा घंटा ले लोगे इस क्वेश्चन को फ्रेम करने में, कोई इशू नहीं है, बट प्रॉपर लिखिए उसे। इससे होगा क्या, आपको ये समझ में आएगा कि टेक्टोना की इंट्रो में क्या लिखना है, बॉडी में आपको फिनोलॉजी, सिल्वीकल्चर कैरेक्टर, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे लिखना है। जैसे यहाँ पर जनरली हम लोग पहले डिस्ट्रीब्यूशन लिखेंगे, फिर फिनोलॉजी, फिर सिल्वीकल्चर कैरेक्टर्स। एक फ्रेम हो गई और यहाँ पर उसका डायग्राम हो गया। थर्ड टाइम एक बार आप और लिखोगे, होगा रिजल्ट ये होगा कि टेक्टोना के बारे में एक रफ आइडिया आ गया। सपोज एग्जामिनेशन हॉल में आपको टेक्टोना की जगह आपसे सूर्या रोबस्टा पूछ लिया, क्योंकि हम लोग जब 10 ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो बीच में कई बार आपको सूर्या रोबस्टा के बारे में बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा, सेड्रस देवदारा के बारे में बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा। सेकेंड ईयर उन्होंने टेक्टोना की जगह सूर्या रोबस्टा पूछ लिया। स्ट्रक्चर आपके ब्रेन में पहले से फीड है, आप क्या करोगे, टेक्टोना की जगह सूर्या रोबस्टा लिख दोगे। स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत चेंजेस होंगे, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट क्वेश्चन वही रहेगा, आंसर जो रहेगा वो ऑलमोस्ट स्ट्रक्चर वही रहेगी। इससे आपके में काटा पैड़ी कम होती है, एरर के चांसेस नहीं है। ये फिगर जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी प्रैक्टिस में आ चुका है। रिजल्ट है वहाँ बिना सोचने के बाद भी फिगर बन जाएगा और अच्छे मार्क्स मिलते हैं। आपका एक इशू ये हो सकता है कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जैसे एक तो सिंपल वे में बता दिया कि आपको ये करना है, 10 ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी आ रहा है दिमाग में जो आ रहा है वो बनाओ, वो लिखो, बट लिखो।
बाद में लेटर फ़ेज़ में आप कोई टेस्ट सीरीज जो भी आपके अराउंड है, सराउंडिंग में किसी भी इंस्टीट्यूट की जो आपको सही पड़ रही हो, सस्ती पड़ रही हो, आप उसे दे दीजिए। बट कम से कम पहले टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके जाइए अपने एंड पे। अब इसमें हो सकता है आप लोगों ने Hornbill का मटेरियल ना लिया हो, किसी अदर इंस्टीट्यूट से लिंक हो, आपके पास क्वेश्चन हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। हम लोगों ने ऑलरेडी जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर चैप्टर वाइज ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डाल दिए हैं। वहाँ से आप आराम से ये पीडीएफ डाउनलोड करिए। जैसे ये फर्स्ट पेपर का है सिल्वीकल्चर, इसका से सिलेबस है, ये क्वेश्चन पेपर है कि भाई कितने किससे एवरेज, जैसे सिल्वीकल्चर से एवरेज हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आ जाते हैं और ये ईयर वाइज उसके क्वेश्चन हैं। ये फॉरेस्ट मैनेजमेंट वाला है, उसके सिलेबस, ये क्वेश्चंस और फिर यहाँ वो एनालिसिस और ये क्वेश्चंस रहे। इस टाइप से आपको देख, अगर आप ये देखना चाहो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बेनिफिट क्या है आपका, तो आप इसे देख लो। 2022 में क्वेश्चन आया था, what is the purpose of purpose of classifying forest, how are forest classify for silviculture management. यहाँ पर ये क्वेश्चन की दो पार्ट है, forest classified for silvicultural management. इस, इस पार्ट को हम लोग डिस्कस करते हैं फॉरेस्ट मैनेजमेंट में, जहाँ पर हम लोग उसे ब्लॉक, कंपार्टमेंट, सब कंपार्टमेंट जो है उसमें डिवीजन किया जाता है सिल्वीकल्चर के हिसाब से। उस वो वाला पार्ट था। यहाँ यहाँ पर क्वेश्चन था what are the purpose of classifying forest, forest को क्लासीफाई करने का पर्पज क्या है। ये नया क्वेश्चन नहीं है, उससे पहले भी need of their classification, objective of forest classification, ये पहले से इस टाइप के क्वेश्चन है। Basis of why there need of such classification, दो 2012 में क्वेश्चन वही पूछा था। अगर आप लास्ट टेन ईयर के कर रहे हैं, आपको पहले से पता है कि पर्पज क्या है, क्वेश्चन क्या है, सीधा फॉरेस्ट क्या है डिफाइन करके सीधा आप पर्पज लिखते थे। आपका काम इसमें क्वेश्चन में सोचने की कोई बात ही नहीं है। वहाँ पर आपको सोचना ना पड़े, उससे बेनिफिट ये होता है कि आप ऐसे समझ लो जैसे आपका काम कंप्यूटर, लैपटॉप, डेस्कटॉप की तरह काम कर रहा है। अगर वहाँ पर ज़्यादा प्रोसेसिंग करोगे ब्रेन गर्म होगा, थिंकिंग पावर आपकी कम होगी, आप एक लेवल से ज़्यादा प्रॉपर नहीं राइट कर पाओगे। तो बेटर है वहाँ सोचने समझने की ज़रूरत ही नहीं पड़े, बिल्कुल थिंग्स स्मूथ जाए। यहाँ पर क्वेश्चन था what is precision silviculture, silviculture explain silviculture technique for following. यहाँ पर कुछ क्वेश्चन का और पार्ट था, ये पार्ट आप पहले ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके थे। यहाँ पर बस इतना आया कि प्रिसीजन सिल्वीकल्चर क्या है।
अगर आप लोगों ने न्यूज़ में पढ़ा है तो कंटेम्प्रेरी बहुत सारी न्यूज़ में सिविल वाले precision agriculture precision agriculture concept है एग्रीकल्चर में कि हमें रिसोर्सेज को प्रिसाइजली यूज करना है कि वो वेस्टेज ना हो और more effectively per unit per unit आपका मैक्सिमम प्रोडक्शन मिल सके। हो सकता है इसे नहीं पढ़ाओ, कोई दिक्कत नहीं। उस क्वेश्चन को ये वाला एक आपके लिए नया पार्ट रहा। आप ऐसे लेके चलिए कि पेपर वन पेपर वन में टोटल क्वेश्चन आते हैं ट्वेंटी एट। कितने क्वेश्चन आ रहे हैं? Twenty eight. फर्स्ट क्वेश्चन है, उसमें फाइव सब क्वेश्चन होते हैं, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इनमें सभी में थ्री थ्री क्वेश्चंस रहते हैं। टोटल फोर्टीन क्वेश्चन आपके सेक्शन ए में रहते हैं और फोर्टीन सेक्शन बी में। टोटल क्वेश्चन कितने हुए आपके? Twenty eight. लास्ट ईयर के पेपर में ट्वेंटी एट क्वेश्चंस में से ओनली टू क्वेश्चंस ऐसे थे जो कुछ हद तक न्यू क्वेश्चंस थे। फर्स्ट ये प्रिसीजन सिल्वीकल्चर, जिसमें वो प्रिसीजन सिल्वीकल्चर टर्म आपको नहीं पढ़ाया गया, आपने नहीं पढ़ा, उसका सेकंड हाफ आपको पता था, कॉमन सी पहले से रिपीटेड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन था बायो इंजीनियरिंग, जो हिमालयन रीजन में ग्रीन वेजिटेशन लगा के हम लोग हिमालय में जो प्लांटेशन का काम करते हैं माउंटेन रीजन में लैंडस्लाइड वगैरह रोकने के लिए, वो क्वेश्चन बेसिकली सिविल में पहले आ चुका है अराउंड 2017, आ, मैं श्योर नहीं हूँ 15, 16 या 17, इसमें किसी में मेंस में आ चुका है सेम क्वेश्चन, क्योंकि भाई वो उस टाइम पे मैं लिखता था तो वो लिखा हुआ है मैंने, वो बस टर्म टर्मिनोलॉजी मॉडिफाइड की है, सेम क्वेश्चन यहाँ आया था, उसे हम लोगों ने यहाँ नोट्स वगैरह में नहीं पढ़ा। रिमेनिंग जो 28 में से 26 क्वेश्चन है सब के सब सीधे सीधे नोट्स में पहले से रखे थे। अगर आपने 10 ईयर के क्वेश्चन भी कर लिए, आप 26 क्वेश्चन आ रहे हैं, आप इनमें से कोई भी सेक्शन करें सिमिलर बी का, आप वो टू क्वेश्चन कहीं से भी स्किप कर देते तब भी आपके पास आसानी से क्वेश्चन करने के लिए पूरा स्पेस था, बिल्कुल हंसते खेलते आप क्वेश्चन कर देते, यहाँ पर सीधा सीधा कोई इशू ही नहीं था। तो फर्स्ट थिंग टेन ईयर के आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करिए। सिमिलर मैं आगे बताने के लिए जैसे ये पूछा how do sacred groups help in conservation of biodiversity, पहले से इस पर स्टेट पीएससी में क्वेश्चन आ चुके हैं, नोट्स में डाल रखा था, आप लोगों ने कहीं वैसे भी पढ़ रखा हो तो सेक्रेड ग्रुप्स पहले से रिपीटेड क्वेश्चन है। लोकलिटी फैक्टर के क्वेश्चन आए, इनमें कुछ भी नया नहीं आया है, पहले से आ रखे हैं। क्लाइमेटिक फैक्टर में पूछा था what are the biotic abiotic stress of tree, भाई कभी पूछेंगे आपसे लिविंग और non living stresses of tree, biotic abiotic, abiotic stresses of tree, explain response of tree. इससे पहले क्लाइमेटिक फैक्टर पे क्वेश्चन पूछ लिया, फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस इंटरनल और एक्सटर्नल थिंग्स वही है। यूपीएससी है वो बिल्कुल क्वेश्चन कॉपी उठा के पेस्ट नहीं करता है, उसके रिपीटेशन के अपने तरीके हैं, बट क्वेश्चन का एरिया वही है। Adverse climatic factor causing damage to forest, वही चल क्या रहा है, वही है। एडेफिक फैक्टर में explain the role of mycorrhizae, भाई यहाँ पर पहले से दुनिया भर के, दुनिया भर के क्वेश्चन पूछ रखे हैं इनने, सेम क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहे हैं। ये कितने भी क्वेश्चन बता दो सब के सब रिपीटेड चल रहा है। बम्बू फ्लावरिंग पूछी गई, discuss the significance of bamboo flowering. पहले इन्होंने पूछा ग्रेगेरियस और स्पोरेडिक फ्लावरिंग, भाई बम्बू में फ्लावरिंग होती है, ठीक है, उसके तीन टाइप पूछ लिए और उसके क्या पॉजिटिव है क्या निगेटिव, काम खत्म। कभी उन्हें इसके सिग्निफिकेंस पूछ ले, सिग्निफिकेंस दोनों ही होता हो सकता है, पॉजिटिव निगेटिव, वो उससे देख लो, काम खत्म। नया है क्या उसमें? सीड डॉर्मेंसी दस बार पूछा जा चुका है। तो फर्स्ट थिंग है ये, मैं यहाँ पर आपको कितनी भी बार वही चीज़ें एक्सप्लेन करता रहूँगा, सेम थिंग है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आप सॉल्व करिए, अपने एंड पर प्रॉपर सॉल्व करिए। हम लोग आपको सॉल्व करके दे सकते हैं, कुछ हद तक दे भी रहे हैं, लेकिन उनकी अपने पास अपनी लिमिटेशन है। जो कॉपी आपके पास आ रही है वो 300 अदर एस्पिरेंट्स के पास भी वही कॉपी है। कुछ फिर बांट देंगे तो अगले 300 पे वही पहुंचेगी। आप जो क्वेश्चन लिख के आओगे वही 600 लिख के आएँगे, रिजल्ट भी कॉमन मिलेगा। आप हमारे जो भी सॉल्यूशन है उन्हें यूज करिए, जहाँ तक यूज कर सकते हैं उन्हें यूज करिए और ट्राई कोशिश करिए कि आप कुछ उसमें अपनी साइड से ऐड ऑन कर पाएँ, वो आपकी यूनिकनेस होगी, वही आपको मार्क्स दिलाएगी। क्योंकि कंपटीशन तब अपना हो सकता है जहाँ बहुत सारे प्लेयर्स हैं और आप केवल Hornbill से हैं। आपको हमने जो स्पेसिफिक बता दिया वो आपके लिए यूनिक है, आपको एक्स्ट्रा मार्क गेन करने में हेल्प करेंगे। लेकिन वहाँ आप क्या करोगे कि 1900 में से अगर 1000 स्टूडेंट Hornbill से ही है, लीगल इलीगल जीरोक्स या वैलिड जैसे भी हों, सभी वही पढ़ रहे हैं जिन्होंने 20, 21, 22 लास्ट 3 ईयर से एस्पिरेंट्स हैं, 2019 से भी हैं जो परसिस्टेंटली कंटिन्यू हर साल एग्जाम दे रहे हैं, वो भी हैं।
तो उनके में आप में वो जो है सिमिलरिटी आ जाती है, तो आप अपने एंड पे कुछ नया करिए। उसमें कुछ एग्जांपल अगर आप गूगल कर सकते हैं, गूगल न्यूज़ डाल दिया करो। गूगल न्यूज़ में forest plus wild life plus climate change कुछ ना कुछ आ ही जाएगा। कोई भी टर्म है उससे रिलेटेड है, उसे टर्म डाल करके गूगल न्यूज़ कर ली, कुछ ना कुछ नया मिलेगा। वो एग्जाम्पल कोट करते रहिए। तो फर्स्ट थिंग, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करिए मल्टीपल टाइम। सेकंड, थ्योरी हमें पढ़नी पड़ती है क्योंकि सॉल्व करोगे आप, लेकिन लिखने के लिए आपको एक आइडिया तो हो कि चीज़ें चल क्या रही, क्वेश्चंस को समझना फिर उसे प्रॉपर लिखना, उसके लिए आपको थ्योरी पढ़नी पड़ती है, नो डाउट। तो ऐसा नहीं कि केवल क्वेश्चन सॉल्व करने पे बैठ जाओ, आप प्रॉपर जो नोट्स हैं, जो भी रिसोर्सेज हैं, आप उन्हें प्रॉपरली रिफ़र करिए एंड then आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। सेकंड जो इशू है वो है कि आप फॉर एग्जांपल के लिए अगर आपने Hornbill के ही स्टडी मटेरियल रिफ़र कर लिया, मैं आप कुछ भी कर सकते हैं, मैं एज ए एग्जांपल जो मुझे थोड़ा समझाना आसान जाए तो मैं Hornbill के ही नोट्स ले लेता हूँ। टोटल जो स्टडी मटेरियल है जिसे आपको रफली रीड करना होता है वो रहा थाउजेंड पेज का। जब आप उसे थ्री फोर टाइम रिफ़र कर लेंगे, अब थाउजेंड पेज के साथ दिक्कत है कि जब भी आप रिवीजन करने जाएंगे आपका दिमाग का दही होगा, क्योंकि पेज में जो भी पेज देखेंगे उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होगी। अब ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आपका दिमाग ख़राब करती है। इससे क्या है, रिवीजन आपने एक दो थ्री टू थ्री आवर्स का किया, उसके बाद आपका दिमाग थोड़ा बस बहुत हो गया, आप रहने दो, ये कंडीशन बन जाती है। रिवीजन क्यों ज़रूरी है, एक सिंपल सी कंडीशन समझा देता हूँ। क्वाइट पॉसिबल कि आप में से मोस्ट ऑफ ने से फेस किया हो। आप लोग जब एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं और किसी क्वेश्चन को आप जब राइट कर रहे हैं, उसे राइट डाउन कर रहे हैं, उस टाइम पे पॉसिबल होता है कि कुछ उसके पॉइंट्स आपसे छूट जाते होंगे। जब आप नेक्स्ट क्वेश्चन या उसके नेक्स्ट में आप लिख रहे होते हैं, तब आपका ब्रेन उस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ फुटर्स पॉइंट एकदम याद आते हैं कि अरे यार ये छूट गया, लेकिन अब आपके पास लिखने का टाइम नहीं है। सेकंड, ये क्वेश्चन ख़त्म हो जाता है, पेपर ख़त्म हो जाता है, इसके बाद एकदम याद आता है यार उस क्वेश्चन में तो मैंने ये लिख दिया, उसमें ये लिखना था। कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनके आंसर क्या लिखना था, क्या नहीं लिखना था, क्या क्या और लिखा जा सकता, वो घर तक आते आते आपको याद आते हैं। ब्रेन अपना काम कर रहा है, आपने ब्रेन पे इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोड कर दी है कि उसे उसे पूरा स्क्रॉल डाउन करने में टाइम लगता है।
उसका एक अच्छा तरीका ये है कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएं, कोई इस टाइप का कोई शॉर्ट क्रक्स हो पूरी Forestry का स्ट्रक्चर, जिसे आप 20-30 मिनट्स में जस्ट ऐसे पेज पलट के आप ब्रेन पे लोड कर लें, वो भी एग्जामिनेशन से 2-3 घंटे पहले। लोड करने से क्या, जस्ट रफ देखने से क्या होता है, उसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है तो हम लोग इजीली देख लेते हैं और हमें सेटिस्फेक्शन मिल जाता है, हमारी पूरी Forestry हो चुकी है। इससे फ़ायदा क्या है, आपसे पूछा गया है चॉइस ऑफ स्पीसीज, सिल्वीकल्चर का क्वेश्चन है। आप क्या करोगे यहाँ पर, फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन का एस्पेक्ट भी लेके आओगे क्योंकि ट्राइबल इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है। अगर कोई ऐसी स्पीसीज आप सिलेक्ट करते हैं जो ट्राइबल वेलबींग में है तो वो यहाँ चॉइस ऑफ में फैक्टर बन जाएगा। वाइल्ड लाइफ का एक इशू हो सकता है क्योंकि आपने वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी रिफर की है कि आप ऐसी स्पीसीज सिलेक्ट करेंगे जो वाइल्ड लाइफ के लिए हार्मफुल ना हो। सपोज आप मैंगो कर रहे हैं क्योंकि वाइल्ड लाइफ के लिए फूड का प्रोडक्शन करेगा, फ्रूट का प्रोडक्शन करेगा। आप वाइल्ड लाइफ से जोड़ लोगे, आप फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन से, फॉरेस्ट इकोनॉमी से, forest legislation, joint forest management, forest protection, उस एस्पेक्ट से जुड़ जाएगा। इधर आपका ट्री इंप्रूवमेंट और एग्रो Forestry है, उनसे जुड़ जाएगा चॉइस ऑफ स्पीसीज। लेकिन ये सब चीज़ें तब जुड़ती हैं जब आप फ्री दिमाग से सोचेंगे। और फ्री दिमाग से सोचने के लिए क्या चाहिए कि सबसे पहले पूरा जो आपने पढ़ा है बहुत डिटेल में नहीं, उसका एक रफ स्ट्रक्चर हो। आपको करना क्या है, फर्स्ट आपके पास अगर सपोज Hornbill के नोट्स हैं, आप अपने नोट्स पढ़िए, एटलीस्ट 2-3 टाइम उन्हें प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए। इसके बाद आप अपने hand written notes, software computer वगैरह नहीं, हैंड रिटन नोट्स बनाइए, आप हाथ चलाने की कोशिश करिए। हैंड रिटन नोट्स कैसे किया जा सकता है? फॉर एग्जांपल के लिए आपका फर्स्ट मॉड्यूल है सिल्वीकल्चर, उसका फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट होता है फॉरेस्ट क्या है, फॉरेस्ट के बेसिस, जिसके बेसिस पे हम लोगों ने क्लासीफाई किया, और क्लासिफिकेशन कौन-कौन से हैं। आपको याद रखना होता है कि फॉरेस्ट की डेफिनेशन क्या है। आप शॉर्ट समरी में कैसे लिख सकते हैं इसे। आपने यहाँ पर लिखा फॉरेस्ट, मैं इसे थोड़ा बढ़ा देता हूँ जो आसान हो जाए आपको। आपने सिंपल वे में लिखा फॉरेस्ट। अब फॉरेस्ट की आप डेफिनेशन पढ़ोगे। डेफिनेशन क्या है? Area set aside for the production of timber and other and other non timber forest produce, plus आपकी डेफिनेशन में और कुछ लाइन हो सकती है एज पर जो आपका मैनेजमेंट ऑब्जेक्टिव है या ओनरशिप का क्या ऑब्जेक्टिव है प्रोडक्शन का, वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ डेफिनेशन में हो सकती है।
आपको डेफिनेशन पता है, आप पूरी डेफिनेशन थ्री फोर टाइम आपने पढ़ ली है, आपको डेफिनेशन बार बार पूरी रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। आपने शॉर्ट में लिखा एरिया सेट असाइड, उसका जो की टर्म है फॉरेस्ट क्या है, area set aside for the production of timber and other non forest product. पकाए की जो डेफिनेशन है टू थ्री टाइम आप रिवाइज कर चुके हैं, आपको याद हो जाती है, बस आपको वो की टर्म याद होना चाहिए। आपने की टर्म लिख ली, काम खत्म। फॉरेस्ट की जो इकोलॉजिकल बेसिस पर डेफिनेशन है, uncultivated natural area having natural vegetation या uncultivated barren area, barren land having natural vegetation with close canopy, जो वाइल्ड लाइफ को शेल्टर प्रोवाइड करवाती हो। आप शेल्टर लिख दोगे, आप कॉमन अंडरस्टूड है कि ये वाइल्ड लाइफ के लिए है। कुछ की टर्म लिख लो, वो की टर्म याद रहे, आपको डेफिनेशन हो जाएगा। अब इससे होगा क्या, आपको लंबा चौड़ा पेज उठा के देखने की ज़रूरत नहीं है, की टर्म दिखा, आपके पूरे ब्रेन में वो साइकिल घूम जाती है। फॉरेस्ट को क्लासीफाई करने के बेसिस क्या हो सकते हैं, स्टैंडर्डाइजेशन करना है, record, R and D, management, sustainable development management plan. जो ऑब्जेक्टिव 2012-22 का क्वेश्चन है उसको पैराग्राफ पढ़ोगे, वहाँ पर ये सारे की टर्म मिल जाएंगे। जस्ट की टर्म लिख लिया, आपको समझ में आ गया कि वो क्या है। अब रहा क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन कैसे लिख लोगे? सपोज फर्स्ट क्लासिफिकेशन है एज के बेसिस पे। आप even aged forest, uneven aged forest पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, इवन अपन अनइवन लिख दिया, आपको पता है क्या है। रीजनरेशन के बेसिस पे नेचुरल, ये हाई फॉरेस्ट और कोपाइस फॉरेस्ट, या कोपाइस को कई बार लो फॉरेस्ट बोल दिया जाए तो हाई कोपाइस लो लिख दिया, काम हो गया। फ्लोरिस्टिक कंपोजिशन के बेसिस पे प्योर फॉरेस्ट या मिक्स, यहाँ 80% का बेसिस चलता है। 80% से कोई स्पीसीज, सिंगल स्पीसीज अगर 80% या उससे ज़्यादा कंपोजिशन बनाती है तो वो प्योर फॉरेस्ट है। तो 80% मैंने लिख दिया, आपको एक कॉमन है, हाँ 80% प्योर और मिक्स। ऑनरशिप के बेसिस पे गवर्नमेंट, प्राइवेट, कम्युनिटी, पंचायत क्या है, ये ऑनरशिप के बेसिस पे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सेकेंड लीगल पे रिजर्व है, village, panchayat, reserve forest, village forest, protected और unclassed forest, chapter 2, 3, 4। इसके अलावा कम्युनिटी और कंजर्वेशन रिजर्व है 36 ए और 36 सी के अंडर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के ये सेक्शन है। ग्रोविंग स्टॉक के बेसिस पर नॉर्मल और एबनॉर्मल फॉरेस्ट या ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट पे बेस करते हैं। आपने इतना कर लिया, आपका स्टार्टिंग के लगभग 2-3 पेज का काम हो गया। वो 2-3 पेज आप 3-4 टाइम पढ़ चुके हो। अब जस्ट इसे देखोगे वो चीज़ें दिमाग में रहेंगी नहीं, वो, वो पूरा इसे देख लिया आपके में वो पूरी साइकिल रिवाइज हो जाती है, आपको वो 3-4 पेज पलटने की ज़रूरत नहीं है। आप नीचे फिर आएगा आपका फॉरेस्ट के टाइप्स चैम्पियन एंड सिथ के बेसिस पे। आप बेसिक वहाँ कई बार पढ़ चुके हैं, अब आपको पता है कि पहला है ट्रॉपिकल जिसके अंदर साफ सेवन है, वेट मॉइस्ट ड्राई, Tropical wet evergreen forest, wet बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है तो एवरग्रीन होंगे, फिर सेमी एवरग्रीन है। Moist deciduous, littoral swamp, dry deciduous, thorny forest और dry evergreen, tropical dry evergreen forest. Three four time देखा ये चीज़ें याद हो जाती है। ड्राई एवरग्रीन यहाँ पर भी है, ड्राई एवरग्रीन यहाँ पर भी है, ड्राई एवरग्रीन यहाँ पर भी रहेगा। वेट मॉइस्ट ड्राई था वही यहाँ पर चलेगा, wet moist dry. Broad pine, ये पाइन नाइन से एक एवरेज। ये जो पेज है आपका, इसने आपके सिल्वीकल्चर के नोट्स के फाइव पेज जो है उन्हें कवर समरी कर दिया इसने इतने में। आप इसके नीचे का थोड़ा पेज और बचेगा, आप एक दो पेज और कवर कर लोगे। रफली सिक्स पेज आपके एक पेज पर आ गए। बिल्कुल शॉर्ट समरी। इसमें आपको इंफॉर्मेशन का क्राउडिंग नहीं करनी है, ऐसा नहीं करनी है कि कोई दिक्कत नहीं, इतनी गरीबी नहीं है आपके दो सीट, दस सीट, ट्वेंटी सीट्स अगर एक्स्ट्रा लग जाएंगी कुछ दिक्कत नहीं है, बट इंफॉर्मेशन की क्राउडिंग नहीं करनी है। आप अगर इस टाइप से शॉर्ट समरी टू थ्री टाइम अपने नोट्स पहले रिफ़र करिए, इसके बाद आप इस टाइप की समरी बना लीजिए। ये समरी आपको प्रेशर क्रिएट नहीं होने देती है। सबसे पहला मुद्दा है सिल्वीकल्चर जो है उसकी जो पूरी स्ट्रक्चर फ्रेम है, इस समरी को आप चार पांच बार रिवाइज कर लोगे एक एक घंटे में, और जहां आपने फोर फाइव टाइम किया आपको पूरी सब्जेक्ट की बिल्कुल स्ट्रक्चर जो है वो समझ में आ गई। एक बार स्ट्रक्चर समझ में आ गई, आपका प्रेशर छूमंतर हो जाता है और अब आपको आसान है लिखना। बेसिक सीधा सा है, स्ट्रक्चर रह जाए तो आप फेंक तो लोगे ही कुछ ना कुछ, लेकिन स्ट्रक्चर रह जाए। बेनिफिट, रिवीजन क्विक हो जाता है, अदर सब्जेक्ट का भी क्वेश्चन के साथ इंटीग्रेशन करना आसान है। और जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, जैसे सपोज आप सेकंड पेपर दे रहे हैं तो फर्स्ट पेपर के बाद दो घंटे का टाइम है, इसे बस पलट लिया आपने, पंद्रह बीस मिनट लगते हैं, क्योंकि आप तीन चार बार इसे देख चुके हैं। एक एक घंटे में रिवीजन हो जाता है एक पेपर का। आपने जैसे ही पलटा आपको पूरी स्ट्रक्चर बिल्कुल पंद्रह मिनट में दिमाग में आ गई है। अब आप फ्री हो, एक डेढ़ घंटे के लिए गप्पबाजी करो, सब कुछ करो, कोई दिक्कत नहीं है। आफ्टर that paper देने गए, पेपर देते समय ब्रेन को स्टॉर्म करने के लिए इंफॉर्मेशन सर्च सर्च जो डीप ब्रेन में है वहाँ से इंफॉर्मेशन खींच खींच के ले आने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बिल्कुल सुपरफिशियल था, वो फटाक से उठा के देता, प्रेशर नहीं फील करते। सेकंड क्वेश्चन में ये नहीं होता है कि ये इन्फॉर्मेशन मुझे यहाँ लिखनी थी, ये छूट गई, एग्जामिनेशन हॉल से निकलते टाइम पे याद आ रही, वो कंडीशन नहीं होगी यहाँ। पूरा सब कुछ प्रॉपर तरीके से लिख के आओगे। और प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस की है तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं जाने वाला है जिसमें डायग्राम फ्लो चार्ट आपका बच रहा हो।
अब मैं फॉर एग्जांपल के लिए आपको जो लास्ट ईयर की टॉपर्स हैं, इन इन्होंने टेलीग्राम पे ऑलरेडी चैनल बना रखा, बनाया हुआ है। अनुराधा मिश्रा थर्ड रैंकर है इनकी और इनका इसी नाम से टेलीग्राम चैनल है। लास्ट ईयर की स्टूडेंट थी, उन्होंने भी वही सारी चीज़ें लिखी हैं। क्योंकि ये लास्ट ईयर की हैं तो कोट करना थोड़ा आसान है कि भाई इन्होंने क्या किया, आपने क्या किया और कैसे आप थोड़ा प्रॉपर तरीके से समझ सकते हैं। इन्होंने जो किया है ऑलमोस्ट जो अंडर 2030 में है वो हर साल यही करते आ रहे हैं। उनमें और जिनका सिलेक्शन या उस बॉर्डर लाइन की उस साइड है उनमें यही डिफरेंस रहा। फर्स्ट आप लोगों ने प्रॉपर क्वेश्चन सॉल्व नहीं करे, जिससे क्वेश्चन की एग्जामिनेशन हॉल में आपको स्ट्रक्चरिंग करनी पड़ रही है, वहाँ पर डायग्राम फ्लो चार्ट नहीं है। सेकंड, रिवीजन प्रॉपर नहीं हुआ, प्रेशर फील कर रहे हैं, उसका रिजल्ट होता है कि हर क्वेश्चन में छोटी छोटी सी कमी रह जाती है। आधा आधा मार्क्स भी अगर आपका कम हुआ तो फाइनल पेपर में 10-15 मार्क्स का डिफरेंस हो जाता है। दो पेपर में 30 मार्क्स का डिफरेंस, आप कंपटीशन से लगभग आउट हो जाते हैं। और अदर सेकंड में भी आपने ऐसे ही किया, जीएस इंग्लिश में भी ऐसे ही किया, आप बॉर्डर पर लटक जाते हैं। अब इन्होंने क्या किया, सेम थिंग वही, covering PYQ and answer rewriting, brainstorming PYQ, structure my answer, recall maximum number of points, think about the scope of inclusion of diagram, graph, flow chart. Previous year questions हैं उन्हें प्रॉपर तरीके से पढ़ो, समझो। Second, wrote same multiple choice question multiple time till I was comfortable enough in that topic. Previous year question है उसे 2-3 बार लिखो, एटलीस्ट 2-3 टाइम्स लिखने में क्या होता है, उसकी स्ट्रक्चर जो है एक प्रॉपर क्वेश्चन का फ्रेमिंग हो जाती है। इस बार ये फ्रेम यहाँ का, वो फ्रेम लगभग 10 जगह यूज हो जाता है। इसमें एक और है कि जैसे कई बार क्या होता है, हम लोगों को की टर्म की ज़रूरत होती है वेरियस टाइप की डेफिनेशन के लिए। हम लोग जब भी क्लास करेंगे हम आपसे बोलेंगे थिनिंग याद कर लो, फॉरेस्ट नर्सरी क्या है उसकी डेफिनेशन याद कर लो, फॉरेस्ट टाइप्स डेफिनेशन याद कर लो, फॉरेस्ट, Forestry, सिल्वीकल्चर इनकी डेफिनेशन याद कर लो। अब नोट्स में क्या होता है, ये सारी चीज़ें डेफिनेशन हर चैप्टर में ऐसी फैली पड़ी होंगी। आपके पास एक ऑप्शन ये है कि इन सभी डेफिनेशंस को एक जगह लिख लो। इन्होंने भी वही किया। आ, यहाँ पर writing technical definition every useful addressing to intro, आप सभी डेफिनेशन को एक साथ लिख सकते हो, या फिर अगर आपने शॉर्ट समरी जो बनाए हैं आप वहाँ पर भी बीच बीच में अपनी डेफिनेशन यूज करते रहिए, आपका वहाँ पर भी काम हो जाता है।
डायग्राम, साइंटिफिक नेम, ये कॉमन सा है, आप लोगों को बार बार बता दिया जाता है। स्पेशली जो टेक्निकल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं उनके साथ इशू है, जो बॉटनी जूलॉजी बैकग्राउंड से हैं, Forestry बैकग्राउंड से हैं, उनके साथ क्या है कि ये एकेडमिक्स में पहले ही सिखा दिया जाता है कि जब भी आप कोई साइंटिफिक नेम लिखेंगे उसको लिखने के लिए बॉटनी के अपने रूल है आईसीबीएन के। जैसे साइंटिफिक नेम है बाई बाइनियल रहता है। फर्स्ट है जैसे टेक्टोना ग्रैंडिस, जब भी आप लिखेंगे इसे अंडरलाइन करेंगे। जो फर्स्ट है जीनस है इसे हमेशा कैपिटल किया जाता है। स्पीसीज है वो बाय लार्ज स्मॉल कैरेक्टर में रहेगा, ये लार्ज कैरेक्टर में रहेगा, कैपिटल कैरेक्टर में, एक्सेप्ट अगर ये किसी साइंटिस्ट का या कंट्री का नेम ना हो। जैसे सपोज किसी में है मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका, तो आप इसे कंट्री का नाम है, किसी पर्सन का नाम है, साइंटिस्ट का नाम है, उस केस में ये कैपिटल हो जाता है, अदरवाइज बाय लार्ज ये स्मॉल ही रहेगा। आप इंडिका को स्मॉल आई में भी लिखोगे तब भी ये एक्सेप्टेड है, इसमें गलती नहीं। तो मैं फिर इस केस में यही समझता हूँ कि आप इसे हमेशा ध्यान रखें, स्मॉल में ही लिखें। टाइपिंग में इटैलिक होता है उसका यहाँ कोई मुद्दा नहीं है। ये सब्जेक्ट जो एग्ज़ाम है वो वैसा तो है नहीं है, टेक्निकल है, तो जहाँ भी होता है कॉमन नेम से कम काम चलता है। जहाँ भी संभव हो आप वहाँ साइंटिफिक नेम यूज़ करें। वैसे जब आप फर्स्ट से लास्ट तक पहुँचते हैं साइंटिफिक नेम आपको बहुत सारे याद हो जाते हैं, उससे काम अपना हो जाता है। फिर राइटिंग स्पेसिफिक केस स्टडी, ये इनका चलता रहेगा। जब आप पढ़ेंगे तो बहुत सारी न्यूज़ आ जाती हैं, वो आपके काम आ जाती है। गूगल न्यूज़ कर लो तो उन्होंने कुछ स्क्रॉल डाउन कर ले की हुई होगी। राइटिंग टेस्ट सीरीज वगैरह। लास्ट में एटलीस्ट आप फोर फाइव टेस्ट ज़रूर लिख लो। टेस्ट लिखने का पर्पज़ क्या है, जब आप फ़ी दे करके टेस्ट पेपर लिखते हो तो भाई साहब क्या है, दुख होता है थोड़ा। पेपर पैसे दिए हैं, पैसे तो वो देने वाला है नहीं वापस, तो आप क्या होते फोर्स हो जाते हो कि पेपर लिखते ही हो। सेकंड थिंग, आपके जो एरर हैं बाय लार्ज आपको खुद पता होते हैं, सामने वाला भी उन एरर्स को बता देता आपने क्या कांड किया है क्या नहीं, इसे यहाँ सुधारो, ये यहाँ सुधारो, वो भी बता देगा। लेकिन काफ़ी हद तक चीज़ें आपको भी कंफर्म हो जाती हैं। फिर भी कुछ ना कुछ तो बहुत सारी चीज़ों की हेल्प हो जाती है कि आपके में आपको दूसरी कॉपी चेक करने देखने को मिल जाते हैं, मॉडल आंसर मिल जाते हैं, आपने जो कांड कर रखे हैं कुछ गलतियाँ वहाँ सुधारने का आपको मौका मिल जाता है, जो आप एग्जामिनेशन हॉल में करोगे और मारे जाओगे, वो कम से कम पहले ही बच जाते हैं। लेकिन सबसे ये दुनिया भर के बेनिफिट हैं, एटलीस्ट कम से कम टेस्ट सीरीज 20 से 25 मार्क आपके बढ़ाई देगी।
क्योंकि वही घिसे पिटे क्वेश्चन है, यहाँ से आपके जो कॉन्सेप्ट हो गए सीधे रिपीटेड क्वेश्चन आ जाते हैं वहाँ पर, वही चीज़ है। बट सबसे मेन है आप बाय फोर्स लिख लेते हो और वो सबसे ज़्यादा बेनिफिट देता है। उससे आपको पेपर का जो टाइम स्लॉट है उसका एक मोटा माटी अनुमान लग जाता है। इन्होंने जैसे ये टेस्ट सीरीज़ लिखी, लास्ट ईयर हम लोग टेस्ट सीरीज़ यूज़ नहीं करते थे, नहीं लिखवाते थे, एक्चुअली कंडक्ट ही नहीं होती थी हमारे यहाँ, तो फिर उन्होंने शंकर की ज्वाइन की हुई थी। ये उन्होंने अपने क्वेश्चन लिखे हैं। अब यहाँ पर बेटर क्या है, मैं कई बार बोलता हूँ, जैसे इन्होंने यहाँ क्वेश्चन लिखे हैं, आप सीधे बुलेट पॉइंट या नंबर में लिखते जाइए। आप यहाँ मल्टीपल कलर पेन यूज़ कर भी सकते हो और नहीं, ट्राई करिए रेड पेन यूज़ ना करें आप अपने एंड पे, कोई मिलता जुलता हल्का सा कलर, ग्रीन है, ब्लैक है, ब्लू है, येलो है, बहुत सारे पेन है, कोई भी यूज़ कर लो, रेड छोड़ दो। वो एक टाइप से ऐसा लगता है कि जैसे आप टीचर की अथॉरिटी को चैलेंज कर रहे हैं, जो एग्जामिनर है उसकी अथॉरिटी को चैलेंज कर रहे हैं, तो आप रेड छोड़ दीजिए, पका के कोई भी यूज़ करो, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यूपीएससी वैसे भी कुछ बोलती नहीं है। सेकंड, जो भी आपके की टर्म है ट्राई करिए उन्हें अंडरलाइन कर दीजिए। एक अच्छा काम इन्होंने ये किया है कि जो भी क्वेश्चन लिखा है उसके जो भी की टर्म थे उन्हें अंडरलाइन किया, इन्फॉर्मेशन को इस कॉपी में बहुत ज़्यादा क्राउडिंग नहीं की है। एग्जामिनर ये मान के चलता है अगर आप छोटी-छोटी चीज़ें लिखते हैं तो क्या है कि आपने एक ही पेज में बहुत कुछ लिख दिया, उसके लिए पढ़ना वो थोड़ा डिफिकल्ट है। आप आराम से स्पेसिंग के साथ लिखिए और जो भी मेन मुद्दा है उसे अंडरलाइन कर दीजिए, थोड़ा अच्छा दिखता है। नेक्स्ट मुद्दा क्या है, फिगर। ये कई बार बोल चुका हूँ फिर भी गलतियाँ करते हैं। जब भी आप फिगर बनाओ वहाँ नीचे लिख दो कि क्या है फिगर में, जो आपने शो किया है उसे डिमार्क करो यहाँ कि ये क्या है, मार्किंग करके आओ। ये सबसे ज़्यादा होता है कि हम लोग फिगर बना के आ जाते हैं, कुछ लिखते नहीं हैं। ये इन्होंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, जहाँ भी समझ में आया, जैसे भी समझ में आया, इन्होंने लिखने की कोशिश की है, प्रैक्टिस की है उसकी। आप कॉपी को कैसे यूज कर सकते हो, इन्होंने स्टार्टिंग में उसकी डेफिनेशन से दी। अब मुद्दा आएगा जो सब है, जैसे कि यहीं पूछा सिग्निफिकेंस क्या है, एडवांटेज डिसएडवांटेज पूछे हैं, तो वो एडवांटेज डिसएडवांटेज सिग्निफिकेंस वो कई बार क्या है कॉपी में दिख नहीं पाते हैं कि आपने कहाँ से शुरू किए, कहाँ ख़त्म हो रहे हैं। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप डिफरेंट कलर पेन यूज़ करें। अब कलर पेन के साथ क्या आप उसे बार बार उठाएंगे रखेंगे, टाइम खोटी होता है। तो उसका एक तरीका ये हो सकता है कि आप सेम पेन यूज़ करें और जब भी आपको आए उसको आप सीधे इसे स्मॉल कैरेक्टर में और इसे कैपिटल में लिख करके आप उसे बॉक्स में बंद कर दें, तो ये क्या है, सीधा स्पेसिफिक हाईलाइट हो जाता है।
फिगर जब भी आप बनाएं आप उसे एक बॉक्स में डाल के, यहाँ पर इन्होंने जैसे मार्किंग ज़्यादा नहीं की, यहाँ पर आप थोड़ा कुछ लिख ज़रूर दें, कुछ नहीं यहाँ पर ट्री लिख दें, स्मॉल वेजिटेशन ग्रोथ कर दें, बहुत ज़्यादा भी ना लिखे, नहीं तो पता पड़े कि जो आप समझाना चाहते हो वो चीज़ ना रहे, बस मार्किंग मार्किंग ही बहुत ज़्यादा हो गई, तो एक लेवल से ज़्यादा भी मार्किंग ना हो, आप इसमें नॉर्मल वे में जा सकते हैं। कॉपी वगैरह चेक करो कैसे लिखिए, उससे काफ़ी हद तक आइडिया आपको आ जाएगा। Moderating influence on soil temperature, ये चीज़ें चलती रहेंगी। ये सारे आपको नोट्स में वही फिगर है, नोट्स है, तो वो वहाँ से आपको ये हेल्प हो जाएंगे। सो यहाँ पर आपको ध्यान क्या देना है, टेन ईयर के क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं। जो भी आपके पास स्टडी मटेरियल टू थ्री टाइम आप प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए और उसके शॉर्ट नोट्स बनाने। आपको दो बेसिक टूल हैं, शॉर्ट नोट्स आपके फिफ्टी हंड्रेड पेज में जो भी आप बना पाओ, फिगर डायग्राम में, फ्लो चार्ट में, डायग्राम और प्रैक्टिस। इतना कर लिया आप आराम से अंडर ट्वेंटी अंडर थर्टी आ जाओगे। कोई नया तीर नहीं है, सारी चीज़ें वही हैं, इजीली हो जाता है। अब एक नेक्स्ट इशू है कि भाई बात तो ठीक है, अब मुझे अगर पढ़ने की बात आ जाए तो पढ़ें क्या। जैसे तीन सेक्शन है, एक है आपका स्टडी मटेरियल, दूसरा है लेक्चर मतलब क्लास वगैरह कहीं से मिल रहे हैं, और थर्ड है previous year questions, previous year questions और उनके सॉल्यूशंस। इसमें क्या किया जा सकता है, स्टडी मटेरियल में ये देखा जा सकता है कि एक तो मार्केट में ये मणिकानंदन की कॉमन बुक है, इसका कोई इशू ही नहीं है। अगर आपके पास Hornbill का है that's good, excellent है। एक्सेलेंट मैंने इसलिए बोला कि भाई लास्ट ईयर बोल सकते हो कि शायद तुक्का लग गया कि बाय लार्ज पेपर वन में केवल टू क्वेश्चन आउट थे और पेपर टू में फोर क्वेश्चन, एक्चुअल में फाइव क्वेश्चन थे। इनमें से दो क्वेश्चन के साथ ऐसा है जिसका एक का वन थर्ड पार्ट और एक का हाफ पार्ट आउट था, तो हम लोगों ने उन दोनों को एक क्वेश्चन मान लिया। तो इस टाइप से सेकंड पेपर में फोर क्वेश्चन आउट थे और फर्स्ट पेपर में केवल टू क्वेश्चन थे जो अपने स्फीयर से आउट थे, सब कुछ उसमें कवर हो गया था। आपके पास है तो बढ़िया, नहीं है तो आप इसे पढ़ लीजिए, जो भी मिले आप उसे पढ़ो, बट जल्दी करो। कोशिश करिए अक्टूबर एंड होते होते आप जितना भी नॉलेज ले पाओ उसे ख़त्म करो। सेकंड है, इसके साथ में आपको जैसे लेक्चर वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है, पैड अगर ले सकते हो that's good. जहाँ सब जहाँ से भी लोग, काफ़ी लोग हैं, हम लोग हैं, इवोल्यूशन वाले भी हैं, शंकर वाल शंकर से भी हैं, वजीराम रवि है, और भी कुछ नए नए हो गए। ज़्यादा जो नए हों उन पर ना जाएं, क्योंकि उनके साथ दिक्कत होती है एक्सपीरियंस की। जैसे कोई नया टीचर है, दो तीन साल से ही पढ़ा रहा है, तो दिक्कत यह है कि वो हो सकता है सस्ती में पढ़ा दो, या बोल सकते हो कि हम लोगों की किस्मत ऐसी थी कि जब हम लोगों ने पढ़ाना स्टार्ट किया, आप लोगों ने सपोर्ट कर दिया और हम लोगों ने टू थ्री ईयर में अपने आप को रिवाइव किया और एक लेवल तक पहुंच गए कि हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग majority things 90-95% questions cover कर रहे हैं। एक टाइप से forty twenty twenty eight forty six question में फोर्टी टू हम लोग कवर, कितना होंगे, ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट वही आठ दूनी सोलह छप्पन, फिफ्टी सिक्स क्वेश्चंस में से हम लोग fifty questions, fifty out of fifty six questions हम लोग कवर कर पा रहे हैं। बट उस लेवल तक पहुंचने में हम लोगों को भी थ्री फोर ईयर का फेज लगा। तो कोई बिल्कुल नया नया हो, देख लो कि ठीक ठाक है तो सोच समझ के आप आ जाइए, जो भी हो। काफ़ी और भी लोग हैं, अपने हिसाब से जो भी आपको कंफर्टेबल पड़े, लैंग्वेज वाइज जैसे भी आप अपने हिसाब से देख लीजिए। फाइनेंशियल अगर इशू हो तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आपके पास जो भी रिसोर्स है उनके साथ यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी वीडियो पड़े हुए हैं। देखो भाई, सभी तो नहीं दे सकते, हमारे भी भाई बीवी बच्चे वाली बात है, इंस्टीट्यूट है, सामने एसी चल रहा है, उसकी भी लाइट का इशू रहता है, इंटरनेट है, बहुत सारे बैकग्राउंड की कॉस्ट है। जो फ़ी देते हो उसमें भी एटीन परसेंट सरकार अपना हिस्सा ले लेती है, बकाये के इधर उधर के हिस्से बढ़ जाते हैं, बाद में जो बचता है दो चार परसेंट उससे अपन रोजी रोटी चल जाती है। तो सभी फ्री तो नहीं हो पाता है, लेकिन हाँ जहाँ मैक्सिमम पॉसिबल है, जैसे 2019 के हैं, भले ही कचड़ा से है लेकिन काम चल जाता है उनसे। कॉन्सेप्ट बनाने में कम से कम एटलीस्ट वो आपकी हेल्प कर देंगे। तो आप लेक्चर यूट्यूब से देख सकते हो, बुक वगैरह के रिसोर्सेज आपके पास पहले से ही बहुत सारे आइडिया है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑलरेडी जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप है, वैसे लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डाउनलोड कर लो। चैप्टर वाइज है, आपको बिल्कुल पहिए का आविष्कार नहीं करना है। मैं आपसे बार बार वही बोल रहा हूँ, यहाँ आपका टारगेट पैसा बचाना या दोबारा से Forestry में पीएचडी करना वो नहीं है भाई। पहिए तो बहुत सारे लोगों ने पहले ही बना रखे हैं, बस आप उनका पहिया लो, अपनी गाड़ी आगे बढ़ाओ। ये रीडिस्कवरी ऑफ व्हील नहीं करना है आपको। तो जो भी रिसोर्सेज हैं पढ़ो, जल्दी ख़त्म करो और आगे बढ़ो।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एक इशू हो सकता है। मार्केट में PYQ के लिए टू बुक्स हैं, ये तो बिल्कुल रद्दी बुक है, कुछ हद तक आप इसे ले सकते हो। इन्होंने 2000 सपोज 6 से 2017 तक के क्वेश्चंस को सॉल्व किया हुआ है। हालांकि जो सॉल्यूशन है वो बहुत लो ग्रेड है, बट भाई इससे तो हज़ार गुना बेहतर है। ये कुछ काम आ सकती है, आपको बहुत प्रॉपर आइडिया नहीं देगा, लेकिन क्या है कि वो मन की संतुष्टि के लिए कम से कम कि इसमें क्या लिखा जाए कुछ हद तक ये हेल्प कर देगी। तो अगर PYQ की आपको ज़रूरत है तो आप इसे देख सकते हो। इसके अलावा लास्ट रहता है कि भाई ठीक है आपने बता तो दिया, मैंने ये सब कर लूँगा, फिर भी सिलेक्शन नहीं होता है, ये है वो है। तो भाई देखो, अपन जितनी भी मेहनत करते हैं वो है आपकी हार्ड वर्क, वो बनाते ही आपकी प्रिपरेशन या एग्जामिनेशन में सिलेक्शन का सिक्सटी परसेंट। सिक्सटी परसेंट है आपकी नॉलेज, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें वर्क करती है आपकी प्रैक्टिस। अकेले प्रैक्टिस से सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि लिखोगे क्या, जब पता होगा तभी लिखोगे। यहाँ काम करती है प्रैक्टिस, जो डायग्राम फ्लो चार्ट सही से लिखना है, प्रॉपर लिखना है, स्ट्रक्चरिंग प्रॉपर, वो सारी जगह यहाँ ये काम आती है। भाई लास्ट फिफ्टीन परसेंट आपका फॉर्चून है, आपकी किस्मत अच्छी है कि आपकी कॉपी से पहले टेन ऐसी रद्दी कॉपी आई थी, एग्जामिनर का दिमाग ख़राब चल रहा था और आपकी कॉपी जैसी आई एग्जामिनर वाह यही आनंद है, और वो आपको खूब मस्त तरीके से मार्क्स देता है। आपकी किस्मत फूटी हो सकती है। यहाँ फर्स्ट रैंकर और लास्ट रैंकर में बहुत डिफरेंस नहीं होता है। हो सकता है जो लास्ट रैंकर की कॉपी है वो ऐसे आदमी के पास पहुंच गई, उसने दस कॉपी पहले से चेक की थी, सभी सही थी, एवरेज थी, इसकी भी कॉपी पहुंची, इसने बोला पेपर आसान होगा, सभी के सब बढ़िया लिख के आ रहे हैं, वो मार्क्स कम देता है सबको, ये भी उसमें लिपट जाता है। किस्मत अच्छी थी, ऐसी जगह है कि दस कॉपी बिल्कुल रद्दी करके आए थे, उसका दिमाग ख़राब था, बिल्कुल रद्दी टाइप की लिखी थी, आपकी कॉपी मिली, बोला वाह, और खूब मार्क्स दे दिए। तो ये फॉर्चून वाला भी इशू है, पाँच दस मार्क ऊपर नीचे, इसमें कोई हिला नहीं है। चार पेपर है, चार टीचर चेक करेंगे, दस दस मार्क का भी अगर डिफरेंस हुआ तो चालीस पचास मार्क की ऊपर नीचे हो जाता है। ये एक बेसिक है। यहाँ तक जो मेरी समझ थी उसमें यही था कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखें। मेरी एक लिमिटेशन है, मैं पूरे क्वेश्चंस एनालिसिस यहाँ पर नहीं करवा पाऊँगा, नहीं तो मैं आपको ये बता देता कि भाई लास्ट ईयर में कितने दो क्वेश्चन या चार क्वेश्चन के अलावा सारी चीज़ें तो वही है जो पुरानी रिपीटेड है।
तो आप पहले जो है उसे अच्छे से करो। फ़र्स्ट टेन ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करो multiple time second quick short notes बनाओ फिफ्टी या हंड्रेड पेज में पूरा ले लो। जो भी लगते हैं, अगर आपको 200 पेज भी लग रहा है कोई दिक्कत नहीं, बट क्राउडिंग ना हो पेज में, जिससे पलट के आसानी से रिवीजन हो जाए, तो उसे फिनिश करो। शॉर्ट नोट्स और PYQ ये दोनों मिला के आपके ऑप्शनल में इजीली 220 के अबव मार्क्स लेके आएँगे। कोई भी हो, जितने भी टॉपर्स हैं, इन्होंने जो काफ़ी है ऐसे लोग जो आप लोगों की हेल्प के लिए अपने टेलीग्राम चैनल्स बनाते हैं, उन्होंने जो पढ़ा अपना एक्सपीरियंस है वहाँ शेयर करने के लिए वो इन्फॉर्मेशन डाल देते हैं, अपने टेस्ट पेपर डाल देते हैं, उन्होंने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं उन्हें डाल देते हैं। उनके शॉर्ट नोट्स आप यूज़ करोगे आपके काम के नहीं है, क्योंकि वो उन्होंने अपने लिए बनाए थे। हो सकता है कुछ इन्फॉर्मेशन उन्हें पहले से पता थी, कॉमन सी थी, उन्हें छोड़ दिया उसे, आप क्यों लिपट रहे हैं उसमें? बट आप अपने हिसाब से बनाओ और उसे पूरे को रिवाइज करो मल्टीपल टाइम, बस इसमें आपका इजीली निकल जाता है। और इसे Forestry पे ही अप्लाई नहीं करना है, सेकंड ऑप्शनल है, जीएस है, उस पर अप्लाई करो आप, और प्रैक्टिस जितना कर सको। मैं अज्यूम ये करके चल रहा हूँ कि आपके ट्वेंटी नवंबर से आप मान लो एग्जामिनेशन की साइकिल में इंटर कर जाते हैं। आपके ये जो स्टडी वाला काम है, पढ़ने का, चाहे आप क्लास से लो, कॉन्सेप्ट बनाने का काम है, ये आप इस मंथ की एंड तक होते होते कंप्लीट कर लीजिए। अक्टूबर चल रहा है, थर्टी अक्टूबर तक आप ये सारी चीज़ें फिनिश कर लीजिए। प्रैक्टिस बीच में कर सको तो बढ़िया है, एटलीस्ट थर्टी अक्टूबर तक ये सारी चीज़ें जो भी हैं निपट जाएं और फिर आप नवंबर पूरा आपका प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस में जाए। यहाँ ऐसा नहीं कि थर्टी तक का मैंने बोल दिया तो बोला ठीक है मुझे पढ़ना ही पढ़ना है, स्ट्रक्चरिंग नहीं करूँगा। आप कंटिन्यू करते रहें, थर्टी नहीं आप टेन नवंबर तक फिनिश कर लें, बट आप क्वेश्चन थ्योरी पढ़ते जा रहे हैं, उसकी क्वेश्चंस की स्ट्रक्चरिंग करते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, स्ट्रक्चरिंग करते रहे हैं, रिवीजन करते जा रहे हैं, वो कंटिन्यू प्रोसेस है। ये जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आपको फिनिश करना है। इससे ज़्यादा तो मेरे पास भाई कुछ बोलने को बचा नहीं है। आपके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं, धन्यवाद।